नमस्कार दोस्तों, टाइम्स टुडे न्यूज़ पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, चीन इस समय पूरी दुनिया में अपनी धाक जमाने के लिए सब कुछ कर रहा है और जिससे पूरे विश्व पर तीसरे विश्व युद्ध का खतरा मंडराने लगा है। दरअसल चीन अमेरिका को पछाड़कर दुनिया की सुपर पावर बनना चाहता है और इसी सुपर पावर बनने की चाहत में वो लगातार अपनी सैन्य क्षमता का विस्तार कर रहा है। पूरी जानकारी मैं आपको डिटेल से इस वीडियो में बताऊंगा, बस आप इस वीडियो के अंत तक मेरे साथ बने रहिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको defence, foreign policy, forex reserve, business, politics आदि से संबंधित खबरें मिलती रहती है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दरअसल वाशिंगटन पोस्ट के हवाले से खबर आई है कि चीन इन दिनों तेज़ी से अपनी मिसाइल क्षमता को बढ़ाने में लगा है और नई सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि चीन अपने उत्तर पश्चिमी शहर युमान के पास एक रेगिस्तान में 100 से ज़्यादा मिसाइल सिलोज का निर्माण कर रहा है, जिसके अंदर लॉन्ग रेंज की इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों को रखा जाता है। दरअसल मिसाइल सिलोज ज़मीन के भीतर बने स्टोरेज कंटेनर होते हैं, जिसके अंदर लंबी दूरी तक की मार करने वाली इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइलों को रखा जाता है। और चीन अपनी डोंगफेंग सीरीज़ की घातक मिसाइलों को रखने के लिए इन मिसाइल सिलोज का निर्माण कर रहा है। इन मिसाइलों में जो दो सबसे प्रमुख मिसाइलें हैं उनमें पहली है डी एफ फाइव और दूसरी मिसाइल है डी एफ फोर्टी वन। और ये जो D F forty one missile है इसकी रेंज लगभग बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार किलोमीटर तक की है। यही नहीं, चीन इन मिसाइलों को लॉन्च करने के लिए पॉसिबल लॉन्च कंट्रोल फैसिलिटी भी तैयार कर रहा है, जहां से इन मिसाइलों को कंट्रोल भी किया जा सकेगा और इन्हें लॉन्च भी किया जा सकेगा। और यहां तक कि चीन न्यूक्लियर ट्रायड यानी ज़मीन, आसमान और समुद्र से परमाणु हथियार दागने की क्षमता को भी विकसित कर रहा है और नए मिसाइल सिलोज बना रहा है। अब बात कर लेते हैं चीन की कि चीन आखिर ऐसा कर क्यों रहा है। दरअसल चीन अमेरिका को काउंटर करने के लिए इन मिसाइल सिलोज का निर्माण कर रहा है, क्योंकि दोनों देशों के बीच साउथ चाइना सी को लेकर एक बहुत बड़ा विवाद है, क्योंकि साउथ चाइना सी में नेचुरल रिसोर्सेज का भंडार है, जहां कच्चा तेल और नेचुरल गैस भरपूर मात्रा में उपस्थित है। ऐसे में दोनों देश इस क्षेत्र पर अपना अपना दावा करते हैं। अब बात कर लेते हैं भारत की कि चीन जो ये मिसाइल सिलोज बना रहा है, भारत पर इसका क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। दरअसल हाल ही में भारत और चीन के बीच ईस्टर्न लद्दाख में मिलिट्री स्टैंड ऑफ देखने को मिला था। इसके अलावा पैंगोंग सो और गलवान घाटी जैसी घटनाएं भी सामने आई थी और गलवान घाटी की हिंसा में तो भारत के 40 जवान भी शहीद हो गए थे। तो ऐसे में भारत को भी इन मिसाइल सिलोज को गंभीरता से लेना चाहिए और चीन की हर हरकत पर नज़र रखनी चाहिए। हालांकि दोस्तों, आपका इस पूरी घटना पर क्या मानना है, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you very much for watching video.